आप सभी देख रहे हैं QNS TV और ये है QNS TV की क्विक रिपोर्ट। हमारी ये एक जो क्विक रिपोर्ट अभी हम आपके सामने लेकर आए हैं, ये काफ़ी शॉकिंग खबर से जुड़ी है। शॉकिंग क्यों है? क्योंकि ये एक ऐसे प्रैक्टिस से जुड़ी है जिसको आज लोग करने का मन बनाते हैं। वो सोचते हैं कि फॉर their beauty standards और अपने जो एक लुक्स हैं उसको मेंटेन करने के लिए इसमें इस तरह की ट्रीटमेंट को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाने का सोचते हैं, मन बनाते हैं और कई लोग they undergo through this treatment. But वहीं इस ट्रीटमेंट से ही जुड़ी जो ये शॉकिंग खबर सामने आई है, उसे as a matter of awareness आप सभी तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी था। हम बेसिकली बात कर रहे हैं उस हेयर लॉस ट्रीटमेंट की जिसमें अ, अगर आपके सर पे गंजापन है तो वहाँ बाल जो है उन्हें वीव किया जा जाता है। तो आप समझ ही गए होंगे हम बात कर रहे हैं उस टेक्निक की जहाँ पे आर्टिफिशियली आपके सर पे, आपके स्कैल्प में बाल इम्प्लांट किए जाते हैं। अब यहाँ ये एक ट्रीटमेंट प्रोसेस खबरों में अ, क्यों इस तरह से सामने आई? खबर बेसिकली ये सामने आई कि एक व्यक्ति ने, एक तीस साल के व्यक्ति ने इसी ट्रीटमेंट के साइड इफ़ेक्ट की वजह से अपनी जान गंवा दी। एक माँ ने अपना बेटा खो दिया सिर्फ इस एक ट्रीटमेंट के साइड इफ़ेक्ट की वजह से और इसके बैकफायर होने की वजह से। जो रिपोर्ट्स सोशल मीडिया में देखने को मिल रही थी उसमें ये बात पता चली कि जिस व्यक्ति ने अपनी इस ट्रीटमेंट के गलत होने से अपनी जान गंवाई, उनका नाम सामने आया अथर रशीद, और इनके डेथ की वजह क्या बनी? Multiple organ failures. तो यहाँ मल्टीपल ऑर्गन फेलियर जो इनका हुआ है, जो एक सडन कोलैप्स हुआ है, यहाँ इनके घर वालों का कहना है that has happened only after जो इनका एक हेयर लॉस ट्रीटमेंट है। बेसिकली यहाँ जो इस मृतक की माँ है, उन्हों उनका कहना था कि जब इन्होंने ये हेयर लॉस ट्रीटमेंट करवाया था, अपने बाल इम्प्लांट करवाए थे, तो कुछ दिनों के बाद इनके शरीर पर आ, कुछ रैशेज़ के निशान देखने को मिले थे जो कि घटने की जगह बढ़ते ही चले जा रहे थे, और जिस तरह से उनकी बॉडी रिएक्ट करती हुई दिखाई दे रही थी वो काफ़ी सस्पिशियस था, जिसकी वजह से इन्होंने बिना समय गवाए अपने हिसाब से तो यही सोचा था कि फटाफट से जाकर हॉस्पिटल में इसकी ट्रीटमेंट शुरू करवा दी, और वहाँ आ जाकर हुआ ये कि कुछ ही दिनों में इस व्यक्ति ने अपनी जान गंवा दी। और यहाँ इस मृतक के परिवार वाले सीधा सीधा इल्ज़ाम उन डॉक्टर्स पे और इस हॉस्पिटल मैनेजमेंट पे लगा रहे हैं जिन्होंने इस सर्जरी को परफॉर्म किया। और खैर इस तरह के हादसे के बाद जो इस मृतक के परिवारजन हैं उन्होंने एक एफआईआर दर्ज करवाई और इसी पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने उन दोनों सर्जन्स को अरेस्ट किया जिन्होंने इस सर्जरी को परफॉर्म किया था और फर्दर इन्वेस्टिगेशन भी शुरू कर दी है। खैर, यहाँ इस खबर का आपके सामने लाने का दोस्तों मकसद सिर्फ अवेयरनेस है। अवेयरनेस क्यों है?
आजकल लुक्स के स्टैंडर्ड को मेंटेन करने के लिए हम कई प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। अ, अब यहाँ ध्यान रखने वाली बात क्या है कि आप जहाँ जा रहे हैं क्या वो सर्टिफाइड प्रैक्टिशनर्स हैं, या आप जहाँ जा रहे हैं वहाँ किस तरीके का सिस्टम है। एंड प्लस यहाँ आप खुद भी थोड़ा स्टडी करके जाएं और आप ये कह सकते हैं कि only choose the best in this field. और प्लस अब दोस्तों ये सारी बातें तो ठीक है, ट्रीटमेंट करवाना, अपने लुक्स को अगर आपके पास पैसा है उस पर इन्वेस्ट करना, फर्दर ट्रीटमेंट्स के लिए जाना, ये तो एक पहलू है। पर यहाँ एक बात जो बेस पे आती है वो यही है कि ऊपर वाले ने हर इंसान को अलग बनाया है, यूनिक बनाया है, अलग फीचर्स दिए हैं, अलग लुक दिया है, अलग स्किन टोन दिया है, टेक्सचर दिया है, अलग बाल दिए हैं, हर लिहाज से अलग बनाया है ऊपर वाले ने। अब यहाँ क्योंकि हम ऊपर वाले की बनाई हुई एक क्रिएशन है, तो हम उसे क्यों एज it is respect ना करें, क्यों शुक्र ना मनाएं कि ऊपर वाले ने हमें इस तरह से बनाया है। एंड ये कह सकते हैं कि एक thank you कहें कि for making us the way we are. क्यों हम uh, किसी थर्ड पर्सन की, जिनको हम शायद जानते भी नहीं हैं, उनके नज़रों में एक स्टैंडर्ड क्रिएट करने के लिए इस तरह से आर्टिफिशियली इस तरह के प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हों। खैर, इन्वॉल्व होना ना होना, ट्रीटमेंट के प्रोसीजर्स को करना या ना करना, ये एक इंसान की अपनी पर्सनल चॉइस है। बट यहाँ उन चॉइसेस के साथ प्रॉपर अवेयरनेस के साथ उस मैदान में कदम रखना ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरह से इस खबर में बात सामने आई कि हल्की सी लापरवाही भी आपकी जान ले सकती है। तो इसी बात के साथ, इसी खबर के साथ हमारी इस क्विक रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। बाकी खबरों के लिए stay tuned to QNS TV.